हलो मेरा नाम दॉक्टर दीपक केलेगर है मैं मन्नोविकार सेख्षरोग सम्मोन तथा व्यसनमुक्ति तग्य हूँ महराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूँ हमारे यहां दो हस्पिटल है उसमें मन्नोरूगन तथा व्यसनी लोगों को रिष्टेदारों के साथ में एलाज को अन्याक को बीना इसदार बरती करते हैं एक पैशन के बार में अलेतलब एक बिमारी के एप को बताने वह यह Panic Disorder जैसा मैंने पहले वीडियो में मैंने Panic Attack के बारे में आपको बोला अभी वह रहो Panic Disorder के बारे में तो जो लोगों को Panic Attack आता है और जैसा मैंने पहला वीडियो आप जरूर देखिएगा उसमें मैंने लिखा हुआ है मैंने बता हुआ है कि 13 में से 4 लक्षण है और वो 10 मिनिट के अंदर आती तीवर सवरूप में आते है 13 में से 4 तो समझना कि यह Panic Attack है तो ऐसे Panic Attack आना जरूरी है Panic Disorder के लिए उसको डियाग्नोस करने के लिए Panic Disorder में Panic Attack आना जरूरी है मगर Panic Panic Attack आने के बाद में वो अच्छा होने के बाद में यदि उसको एक मेहने तक उसको एक मेहने तक मैं जो बोर रहा हूँ उसके 3 में से 1 सिंटम ही दी रहा तब यू फिर उसको बोलते कि उसको Panic Disorder है मतलब देखो Panic Attack है उसके साथ 3 में से 1 एक मेहने तक और वो कौन सा है कि बार-बार चिंता रहना कि और अटक आजाएंगा इसी चिंता बार-बार रहना एक मेहने तक मतलब हर दम उसके तनाव की नीचे रहना कि अटक आजाएंगा नमबर एक नमबर दो जो है कि Panic Attack से जो नुकसान हो रहा है उसकी चिंता करना या उसके बार-बार-बार-बार-बार-बार उसके बार-बार-बार-बार ये करना कि नहीं में मर जाऊंगा क्या मेरा कंट्रोल निकल जाएंगा मेरे उपर या फिर मैं पागल हो जाऊंगा क्या मतलब उसकी बार-बार चिंता करना और तीसरा कि panic attack आने से बरताओं में फरक पड़ना और बरताओं में फरक पड़ना मतलब कैसे है कि जब panic attack आता है तो उसको लगता है डर बाहर जाने का तो बाहर जाता नहीं ठेटर में जाएगा नहीं, पिक्चर देखने लिए मॉल में जाएगा नहीं, बजार में जाएगा नहीं. कहीं सफर अकिला करेंगा नहीं, अपने काम पे जाएगा नहीं. मुझा उसके रगता कि Goodnight आगया तो मैं क्याख हो सामय मर जाऊंगा तो. को इसलिए वह घर के बाहर ही निकलता नहीं है घर में बैठे रहे तो यह जो बरता। में, बदल आ गया है मेरे पास मैं ऐसे लोग आते कि 2-2 साल वो अपने घर में बैठे रहे हैं.. गर के बाहर भी निकले अभी उसके treatment कैसे करना काफी लोग पूछते कि आप treatment के बारे में बता हूं मैं आपको बताता हूं treatment क्या है तो एक तो ऐसे कि अपने thought को watch करना और thought अपनी जो thought से उसके बारे में सोचना वह हैसा है कि जब आपको वह attack आता है तो बहुत है कि अटेक आ रहा है तो इसके बारे में उसने सोचना इते के समय उसको acknowledge करना कि यह मेरे को thought आ रहा है यह भावनाई आ रही है और इसके वज़े से मेरे को डर लग रहा है यह अटमेटिव चलू हो गया है तो इसमें खुद क को अबज़र करो तुद को अबज़र करके देखो कि यह मेरी भावना है और मेरी विचार यह अतिति वो रहो गए इससे मेरे कुछ डाल लग रहा है तुद के बारे में सोच नंबर एक नंबर दो उसे में यह भी सोचना है कि ऐसे अटेक मुझे आये है पहले और यह अटेक से मेरी मृत्य तो नहीं हुई कि मरतों जाओंगाने में इतना पक्का है ने तो अभी तक मरता था तो वहां उससे में बैटके जस्ट आराम करना रिलाक्स हो जाना पूरा बदन रिलाक्स करना और सिर्फ सोचना कि कुछ होने वाला नहीं है यह अटेक चले जाएंगा मैं अच्छा हो जाओं कि दूसरा और तीसरा वह अटेक जाने के बाद में यह है रिलाक्सेशन टेक्निस्ट जो है वह सीखना उसमें क्या करते है कि पहले पूरे बाड़ी के बदन के करणा धिलाक हो घलाक घ Parl तो पूरा बदन ढिला करना है, लूज करना है, उसकी प्रैक्टिस करना और उस समय सेल्फ हिपनोसिस के सजेशन देना अपने अंतरमन को और जो पैनिक अटेक आते है उसकी कलपना ये अवस्ता में करना मतब देखो अपने brain को पझेट कर रहे है चीटिंग क्या कर रहे है बैटाय गर में सोच रहे कि मुझे पैनिक अटब और रिलाक्स बैठे लुए तो जैसे बार-बार आप प्रआठीस करते हो relaxation की प्रेटिस करते हो self hypnosis self-session की प्रेटिस करते हो विजुलाइजेशन की पैट्रिस करते हो और वह एटक आता है तो कुछ दवा अपने पास में रखे और जबान की नीचे दवा रख दिया तो वह उत्ते पूरता एटक तो ठीक हो जाएगा जैसे पैनिक डिसौर्डर का इलाज है यह तो इसमें काफी सारे लोगों को बहुत सारे लोग है जो आपके परीजित होंगे की जो बाहर जाना टालते होंगे घर में बैटते होंगे काम जनता जाना छोड़ते और कारण भलते ही देते हो उनको यह मालूए नहीं कि बीमारी है जरूर यह वीडियो लोगों को शेयर करो उनको फायदा हो जाएगा हमार पर एक अच्छा समाज हम निर्मान करेंगे एक Powerful इंडिया हम निर्मान करेंगे।। तो जरूर वीडियो हो ह orch आप लोगों को share करो अपको अच्छा लागा था लाइक करो और लाइक करने के बादा रिए या सॉब्सक्राइब करने झाल झाल